नमस्कार आप सभी का, बहुत बहुत आपका स्वागत है, अभिनंदन है। allahabad University के CUET 2024 के छात्र छात्राएं बहुत ज़्यादा बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं कि allahabad University का CUET 2024 UG का Registration Form कब आएगा, कब हम उस फॉर्म को भरेंगे। अभी आपको ये पता होना चाहिए कि जितनी भी सेंट्रल यूनिवर्सिटी हैं उनका किसी का भी अभी CUET UG का फॉर्म नहीं आया है, जामिया मिलिया इस्लामिया को छोड़ के शायद। allahabad University से अगर आप लोग तैयारी करना चाहते हैं, अपना यहाँ पे एडमिशन लेना चाहते हैं, तो सबसे पहले Abhinav dwivedi Allahabad University के इस यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए। इसके बाद हमारा प्लेटफॉर्म है allahabad University एक्सप्रेस, यानी कि कैपिटल एक्स और P R E double S, इसको आप ज्वाइन कर लीजिए, जिसका लिंक कमेंट बॉक्स में पिंड है, टेलीग्राम और इंस्टाग्राम। अब आज हम इस वीडियो के माध्यम से आपको बताएंगे कि allahabad University का Registration Form कब आएगा। देखिए, बहुत आपको बरगलाना नहीं है, बहुत भटकाना नहीं है, क्लियर जानकारी देनी है कि अभी allahabad University का Registration Form नहीं आएगा। ये फॉर्म कब तक आएगा इसकी भी जानकारी आपको देनी है। अभी ट्वेंटी नाइन को शायद एग्जाम है, दिल्ली सेंटर पे जो एग्जाम टला हुआ था। इसके बाद फिर बीएचयू का, डीयू का और एयू का हो सकता है कि समर्थ पोर्टल पर कॉमन काउंसलिंग की तैयारी एनटीए यूजीसी कर रहा है, लेकिन अभी इसको लागू नहीं किया गया है। कॉमन काउंसलिंग का मतलब है कि सारे यूनिवर्सिटी की एक ही पोर्टल पे काउंसलिंग होगी, लेकिन allahabad University का जो काउंसलिंग होता है वो अलग पोर्टल पे पिछली बार भी हुआ था और सारे यूनिवर्सिटीज का अलग-अलग हुआ था। तो जो आपका रजिस्ट्रेशन का फॉर्म है, हो सकता है 29 के एग्जाम के बाद यूनिवर्सिटी ऑफ इलाहाबाद जून के फर्स्ट वीक में जारी करे फॉर्म, क्योंकि फॉर्म जारी पहले करेंगे। You, NTA का जो रिजल्ट है, यानी CUET UG का जो रिजल्ट है, जून के लास्ट तक आने की पूरी उम्मीद है। आंसर की लगभग 20 जून तक आने की उम्मीद है। तो जो रजिस्ट्रेशन का फॉर्म है, हो सकता है जून के फर्स्ट वीक में allahabad University का Registration Form आ जाएगा। दूसरी बात यह है, Registration Form जब आएगा बाबू तो आप Registration Form को भरेंगे। Registration Form को भरने के बाद आपका रिजल्ट आएगा CUET UG का। रिजल्ट आने के बाद आप अपने नंबर को काउंट करेंगे। नंबर काउंट कैसे किया जाए इसके बारे में मैंने वीडियो बनाया है कि क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, कैसे कितना सेफ स्कोर है, कितने नंबर पे मेन कैंपस में आपका एडमिशन होगा, इसके सबके विषय में मैं कोर्स वाइज डिस्कस कर चुका हूं। आप पिछले वीडियो में जाएंगे, चैनल को आप स्क्रॉल करेंगे तो आपको कहीं भटकना ही नहीं है, आपको सिर्फ एक ही प्लेटफॉर्म से जुड़े रहना है जो आप देख रहे हैं अभी जिसका वीडियो, कहीं भी परेशान नहीं होना। इतनी बड़ी फैमिली है हमारी, पचासी हजार सब्सक्राइबर हैं, तो ये आप सबकी then है, आप सबका प्यार है, आपके सीनियर्स के जो ब-, और भी बच्चे यूनिवर्सिटी में पढ़े उनका प्यार है। तो सबसे बड़ी बात यह है, अभी आपका Registration Form नहीं आया है, जून के फर्स्ट ऑफ वीक में आपका Registration Form आ सकता है। जैसे ही फॉर्म आएगा हम आपको इन्फॉर्म करेंगे, फॉर्म को कैसे भरना है उसके बारे में इन्फॉर्म करेंगे। उसके पहले एक डॉक्यूमेंट का वीडियो मैं बना दे रहा हूं, उसको आप देख लीजिए और उसको देखने के बाद अपने सारे डॉक्यूमेंट्स को आप तैयार रखिए। जैसे ही Registration Form आएगा आप फॉर्म को भरेंगे और सभी लोग फॉर्म को भरिएगा। जिन्होंने एनटीए के फॉर्म में एयू का नाम सेलेक्ट किया था वो भी फॉर्म भरेंगे, और जिन्होंने एनटीए के रजिस्ट्रेशन में allahabad University का रजिस्ट्रेशन मतलब allahabad University सेलेक्ट नहीं किया था वो भी फॉर्म में ऑप्शन को क्लिक करेंगे। तो ये जानकारी है, ये सूचना है। पहली बात तो आपको परेशान नहीं होना है, पहली बात तो मैं यही बात से बोल रहा हूं। दूसरी बात यह है कि अगर आप इस चैनल से जुड़े हुए हैं तो आपको सारी अपडेट मिलती रहेगी, सारी ऑथेंटिक जानकारी हम आपको देते रहेंगे, तो टेंशन नहीं लेने का, समझ रहे हैं ना। अच्छे से पढ़िए और अभी आप अपने रिजल्ट का इंतजार करिए। और मैंने सेफ स्कोर बताया है, उतना ही कट ऑफ जाएगा, आप लिख लीजिएगा। सेफ स्कोर का वीडियो देख लीजिए, कट ऑफ उतना जाने वाला है, आप लोग परेशान नहीं होइए। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार, thank you.